Hello friends, welcome to A twenty four knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Union Public Service Commission की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के online form fillup process के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये नोटिफिकेशन है UPSC NDA NA 1 online form 2022, जिसके लिए आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं और इससे नोटिफिकेशन या रिक्रूटमेंट से रिलेटेड जानकारी आपको मिल जाएगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में jobrasta डॉट कॉम पर। वहां पर जाकर आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, 22/12/2021 से आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। अप्लाई करने से पहले फ्रेंड्स नोटिफिकेशन को ध्यान से आप चेक करेंगे। यहाँ पर आपको इसकी जो एलिजिबिलिटी कंडीशंस है वो आपको देखने को मिल जाती है और यहाँ पर जो लास्ट डेट है वो 11 जनवरी 2022 आपकी रहेगी। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको देखिए इसकी जो एलिजिबिलिटी कंडीशंस है और जो नंबर ऑफ पोस्ट है वो आपको देखने को मिल जाता है। तो 400 पोस्ट यहाँ पर रहेंगी जिसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर जो एलिजिबिलिटी कंडीशंस है इसमें ऑल इंडिया कैंडिडेट एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए। साथ में फ्रेंड्स 10+2 पास आउट होना आपका यहाँ पर जरूरी है। अगर आप सिर्फ 10+2 पास आउट हैं तो आप आर्मी विंग के लिए अप्लाई करते, कर सकते हैं और आपके पास फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स है 10+2 या 12th में, तो फ्रेंड्स आप बाकी की अदर पोस्ट के लिए भी एप्लीकेबल हो जाते हैं अप्लाई करने के लिए। तो ये इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस हैं। साथ में आपका जो जन्म है वो 2 जनवरी 2003 से 1 जुलाई 2006 के बीच में होना चाहिए। मेल एंड फीमेल कैंडिडेट दोनों ही एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। बात करेंगे इसके फॉर्म फिलअप प्रोसेस के बारे में और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर फ्रेंड्स ये इसका ऑनलाइन अप्लाई पोर्टल है जहां से आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको पार्ट फर्स्ट पर क्लिक करना है। अगर आप एनडीए के लिए अप्लाई कर रहे हैं या सीडीएस के लिए अप्लाई कर रहे हैं, उसके सामने दिए गए आप पार्ट फर्स्ट पर क्लिक करेंगे, मतलब रजिस्ट्रेशन करने के लिए, तो आपको इस लिंक पर क्लिक करना होगा। इसके बाद इंस्ट्रक्शंस पेज है, इंस्ट्रक्शंस को आप ध्यान से चेकआउट कर सकते हैं और उसके बाद इंस्ट्रक्शंस को आप यस करेंगे। यहाँ पर आपका जो फॉर्म है ये स्टार्ट हो जाएगा। सबसे पहले आपको यहाँ पर देना है आपका नाम। तो फ्रेंड्स आपकी जो 10th की मार्कशीट है इसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पर आपका नाम एंटर करेंगे। आपका जेंडर मेल या फीमेल जो भी है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। आपका डीओबी क्या है, डेट, मंथ एंड ईयर आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। आपका जो फादर नेम है वो आपको यहाँ पर एंटर करना है और उसके बाद फ्रेंड्स आपको आपका जो मदर नेम है वो आपको यहाँ पर एंटर करना है। इसके बाद नेशनलिटी है, आपका मैरिटल स्टेटस है, आपकी कम्युनिटी है। अगर आप जनरल कैंडिडेट हैं तो यहाँ पर कोई ऑप्शन नहीं आएगा। ओबीसी है तो क्रीमी लेयर में अगर आप आते हैं तो यस करेंगे और क्रीमी लेयर में यस करने पर आपको यहाँ पर कोई रिजर्वेशन नहीं मिलता और नो करने पर आपको यहाँ पर आपके सर्टिफिकेट की जानकारी देनी होगी। सर्टिफिकेट नंबर, सर्टिफिकेट किसने इशू किया है, तहसीलदार ने, एसडीएम ने, जिला मजिस्ट्रेट ने, जिसने भी ये जारी किया है उसके पोस्ट का नाम आपको देना है और इसके बाद किस डेट पर यह सर्टिफिकेट इशू हुआ है। ऐसे ही एस सी एस टी की भी जानकारी आपको देनी होगी। अगर आप यहाँ पर फ्रेंड्स माइनॉरिटी कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं तो यस कर सकते हैं, मतलब जैन, सिख, बौद्ध, पारसी, मुसलमान, नहीं तो आप इसमें भी नो करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स फीस में आपको छूट यहाँ पर नहीं मिलती, S C S T female candidate को फीस में छूट मिलेगी।
इसके बाद है क्वालिफिकेशन सेक्शन। तो क्वालिफिकेशन में देखिए ten plus two pass out आप हैं या फिर अपीयरिंग है, तो इनमें से आपको पास और अपीयरिंग सेलेक्ट करना है। और उसमें फिर एक ऑप्शन है आपका कि आपके पास यहाँ पर फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स थी या नहीं थी। अगर नहीं थी तो आप नो कर सकते हैं और थी तो आप इस ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। पास है तो आप इसको सेलेक्ट करेंगे, अगर अपीयरिंग है तो आप नीचे वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। आपका पूरा एड्रेस क्या है, तो आपका जो भी एड्रेस है वो आप यहाँ फिल करेंगे। किस स्टेट के आप निवासी हैं, इसके बाद किस डिस्ट्रिक्ट के आप निवासी हैं, आपका पिन कोड क्या है वो आपको देना है, आपका टेन डिजिट का मोबाइल नंबर आपको देना होगा और उसके बाद आपकी जो मेल आईडी है वो आपको यहाँ पर एंटर करनी है। तो फ्रेंड्स अभी जो डाटा है वो मैं यहाँ पर सैंपल के तौर पर एंटर कर रहा हूँ, आपका जो एक्चुअल डाटा है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। आपके अकॉर्डिंग यहाँ पर जो भी आपका ऑप्शन अप्रोप्रिएट ऑप्शन है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको देनी है आपकी फोटो आईडी। तो कोई भी एक फोटो आईडी आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं और उस फोटो आईडी का नंबर आप यहाँ पर मेंशन करेंगे और यही फोटो आईडी आपको अपलोड भी करनी है नेक्स्ट पार्ट में और आपके जो एग्जाम है उस पर आपको लेके जाना होगा। इसके बाद यहाँ पर है प्रेफरेंस। अब प्रेफरेंस आपको यहाँ पर देनी है आर्मी, नेवी, एयरफोर्स और नेवल एकेडमी में। अभी ध्यान रखिएगा क्वालिफिकेशन के आपके अकॉर्डिंग आपका यहाँ पर जो क्राइटेरिया है वो आपको फिल करना होगा। इसका मतलब यहाँ पर यह है जैसे टेंथ क्लास पास आउट अगर आप है नॉर्मल तो आपको यहाँ पर national defence academy army wing में ही आप यहाँ प्रेफरेंस दे सकते हैं। अगर आप फिजिक्स मैथमेटिक्स के साथ पास आउट हैं तो आप इन चारों के लिए एप्लीकेबल होंगे, तो आप चारों के लिए ही यहाँ पर अपनी जो प्रेफरेंस है वो दे सकते हैं। तो आपको प्रेफरेंस यहाँ पर देनी है एक दो तीन चार के अकॉर्डिंग। अगर मान लीजिए आप यहाँ पर किसी में प्रेफरेंस नहीं देना चाहते तो आप उसमें जीरो की एंट्री कर सकते हैं, जैसा आपको यहाँ पर गाइडलाइन में बताया गया है। इसके बाद फ्रेंड्स आप इस तरह से यहाँ पर जो आपको यहाँ पर दिया गया है जो प्रेफरेंस है वो आप दे सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर जो आपका ऑप्शन आएगा कि आपके पास कंप्यूटर पायलट चयन प्रणाली का यहाँ पर कोई डॉक्यूमेंट है या नहीं है, या आपको यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर है would you like to be consider for air force GDO means ground duty officer के लिए, अगर आप यहाँ पर इसको कंसिडर करना चाहें तो आप यस कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स अगर आप सैनिक स्कूल में पढ़े हुए हैं तो आप यस या नो कर सकते हैं। वार्ड है अगर जेसीओ एनसीओ की तो आप यस या नो कर सकते हैं और उसके बाद कंटिन्यू कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा अगर आपका मान लीजिए इनमें कोई एरर आता है तो वो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर शो करेगा एरर, तो आप उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर भी चेंजेस कर पाएंगे और उसके बाद आप यहाँ से इसे कंटिन्यू कर देंगे। कंटिन्यू करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपका है अपडेट सिस्टम। अगर मान लीजिए आपको लगता है रजिस्ट्रेशन में कोई गलती आपने कर दी है, आप उस डाटा को अपडेट कर सकते हैं और आपको लगता है कि कोई भी गलती नहीं है, सभी डिटेल आपकी बिल्कुल सही है, उस कंडीशन में फ्रेंड्स जो आपको ये सिक्योरिटी कोड यहाँ पर दिया गया है ये सिक्योरिटी कोड आप एंटर करेंगे और उसके बाद यहाँ से एग्री कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आप अपने रजिस्ट्रेशन का प्रिंट ले सकते हैं। उसके बाद आप जाएंगे पार्ट टू रजिस्ट्रेशन के करने के लिए। इसमें फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको सबसे पहले जो लॉगिन करना है अपने registration number, date of birth के थ्रू और ये कैप्चा कोड डालकर आप लॉगिन कर पाएंगे पार्ट टू रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करने के लिए।
पार्ट टू में आने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको पेमेंट करना है, मतलब भुगतान करना है, तो आप एसबीआई के माध्यम से या फिर अपने कार्ड के माध्यम से आप पेमेंट कर सकते हैं। आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपका पेमेंट गेटवे आपके सामने ओपन हो जाएगा और उसके बाद फ्रेंड्स आप अपना जो पेमेंट है वो कंफर्म कर सकते हैं। आपका कार्ड नंबर, कार्ड की expiry date, card holder name, card का सीवीवी नंबर, ये डालकर आप प्रोसीड करेंगे और अपने पेमेंट को कंफर्म कर लेंगे। पेमेंट कंफर्म होने के बाद ही आपका जो नेक्स्ट स्टेप है ये ओपन होगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको अपलोड करने हैं आपके फोटोग्राफ, सिग्नेचर और आपका फोटो आईडी कार्ड, जो कि पीडीएफ फॉर्मेट में आप यहाँ अपलोड करेंगे। तो यहाँ पर देखिए आपको सैंपल दिए गए हैं फोटोग्राफ के और आपको दिए गए हैं सिग्नेचर के। जिस तरह के फॉर्मेट में आपको ये अपलोड करना है, कलर फोटो आपको अपलोड करनी होगी, साइज आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। आपको ब्राउज के माध्यम से फाइल को सेलेक्ट करना है, जेपीजी फॉर्मेट में आप ये अपलोड करेंगे। फोटो आईडी प्रूफ फ्रेंड्स आपका यहाँ पर जो है पीडीएफ फॉर्मेट में होना चाहिए। अगर पीडीएफ में नहीं है तो आप गूगल पर जाकर जो जेपीजी से पीडीएफ कन्वर्टर आपको बहुत सारे मिल जाते हैं ऑनलाइन, उससे आप कन्वर्ट कर कर यहाँ पर अपलोड कर देंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए फाइल को आप सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद यहाँ पर इस अपलोड इमेजेस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। देखिए फोटोग्राफ, सिग्नेचर और आपका डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर अपलोड हो गया है। इसके बाद आप इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और आपका यहाँ पर जो आधार कार्ड नंबर है या फिर जो भी आपने आईडी प्रूफ स्टार्टिंग में दिया है वो आप यहाँ फिल करेंगे। कोई भी एक एग्जाम सेंटर आप यहाँ से चूज कर सकते हैं आपके अकॉर्डिंग और उसके बाद यहाँ से आप I have read पर क्लिक करेंगे और फॉर्म को फाइनल सबमिट कर देंगे। फॉर्म फ्रेंड्स फाइनल सबमिट होने के बाद आपको देखिए यहाँ पर व्यू या प्रिंट एप्लीकेशन का एक ऑप्शन मिलेगा, आप इस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको आपका registration number, date of birth और एक कैप्चा कोड डालकर यहाँ से लॉगिन करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको प्रिंट प्रीव्यू का एक ऑप्शन मिल जाएगा और उसके बाद फ्रेंड्स आपका जो फाइनल प्रिंट आउट है वो निकालकर आप अपने पास रख सकते हैं फ्यूचर यूज के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपकी जो प्रोसेस है वो आपकी कंप्लीट हो जाती है UPSC NDA 1 एग्जाम के लिए। आप इसका फॉर्म कैसे फिल कर सकते हैं मैंने आपको सारी प्रोसेस बता दी है। अगर आपको हमारी अपडेट पसंद आई है और आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel and last thanks for watching.